बालाखाट विदाह के द्वारा जिला चिकिस साले बालाखाट का आउचक निरक्षिन किया गया जिसमें उन्होंने जिला चिकिस साले के अउचक निरक्षिन किया गया चिकिस साला के आउच्छक निरिक्षन किया गया जिसमें उन्होंने मेडिकल वार्ड, बलड बेंग से इतने वार्डों का निरिक्षन किया जिसमें उन्होंने जिला चिकिस साला में उपशार करने आये मरीज से चचा किया और उनके हल चाल चाना कि उन्हें जिलाची किस साले में किसी प्रकार की कोई परिशानी तो नहीं हो रही है डॉक्टर उनका सही इलाज करवा रहे है या नहीं इस विशे को लेकर उन्होंने मरीज और उनके परिजनों से पुस्ताद भी की उसके बाद माँ गहन चीकेस साकेंद्रमें पहुंची महा की इस्तिति उन्होंने जाय जाली और उन्हें जोलाची किस साले को लेकर शिकाइत मिल रही थी वह उन्हें यह भी बता है कि प्रसव के नाम पर जो जिलाची किस साले में पैसे का लेंदियन चल रहा है उसकी भी उन्हें जानकरी है और जब विधायक नहीं बनी थी तब भी इसका निरिक्षन करने भी वह जिलाची किस साले पहुंची थी और उन्हें मरीच के परिजन के हुआ हेची ध्यानना है टेया में पर हमो और हमीस दिधाली माश्रीत कषाा आज पर सेखेरें तो मैं यह कहने चाहूंगी कि काफी व्यवस्था है कि मुझे ठीक लगी उतना मैं नहीं को लूँगी कि विवस्था हैं कुछ सुधार की भी अपेक्षा है कि सुधार हो क्योंकि विदान सबसा चुनाम जीतने के बाद जनता के आशिरवाद से मैं पहली बार निरिक्षण मे आए हैं और जैसा कि आप देख रहा है कि हमारे साथ यहां के जो अस्पताल के अधिक्षक ट्रक्टर संजद अगर्णाम जी तो एक चीट जो बहुत ज्यादा कलती कि वह जो डाइलेसिस मस्वीन है जो बंद पड़ी है उसके लिए काफी शिकायते मेरे पास भी आती रहती और उसको सुधार की कोई मतब गुंजाइश नजर नहीं आती असा लग रहा है हमने बात की है डॉक्तर साथ से यह अगर मशीन सुधार जाए तो जो बाहर जा रहे हैं जो बहुत बहुत लंबा खर्चा आता है उसके काफी रहत मिल जाएगी क्योंकि हम सभी जाते हैं कि ब और मजबूर हो कि घर में बढ़ जाते हैं कि अगर डाइलिस ना हो तो जीवन बहुत पढ़ जाता है हमारे जोगी पेशन्ट होते हैं तो हमारी इस प्रवंदन से हम यह कहना चाहते हैं कि यह प्रोपर हो उसके लिए मशीन या तो बदली जाए या फिर सुधार होता तो हो अभी तक मुझे यहां पर ऐसा लग रहा है कि काफी हत्तर संतोष प्रग है तुकि प्रसूति वार्ण में जो है प्रसाओ को लेकर लेंदेन की बात चलती है आपके भी संग्यान में आया होगा इसको लेकर किया भी संग्यान में यह बात आई है और अभी कुछ दिनों पहल कि यहां पर अभेद वसूली कुछ लोग अनाधिकरत रूप से गुस्के करते हैं और मरीजों को आधी राग कोई परिशान किया जाता है तो हम उनके क्लाप कंपेंट कर रहे हैं तो मैंने और उन्हों मैंने से यहीं कहा कि बिल्कुल आप करीए क्योंकि आपके अस्कतार मे में 5 लाग रूपसे तक कि उप्चार की बात कही जाती है इस सामने के नो उनके रूपे मांगे जाने का रूप अस्पताल प्रबंदन पर लगाय जा रहा है। यूज़ करने आएं मरीज के परीजन नाराज हो ए और उनने अस्पताल प्रबंदन पर जम कर आक्रोश्निकाला। कि अधिन ग्रीज है वर्याय जाल आज एक नारेम इसी किये ते जिए ये जिए हैं । से कछा रहा डोगा ओलगा जो अगद्वर्त कि और नहीं कि वा याज एक वह भी प्रेशा झाल एगाई वह लोगा नहीं स्टेशल वा वे दिख सेशले लेकाई आप ऑद लेख तो अब और डोगाई भाधी जैते शेये पर को में आप तो लेकाई सर मेरा ना मिम्मतलाल बसेनी, मेरे चाचा का नाम स्रीचन बसेनी, सुभा हमारे चाचा का एक्सिडेंट हुआ, हमने गणपती में मुझे हापिटल लेगा है, आयूसमान कार्ड के राद समगर आईडी के लिए, हमें सुभा से साम तक हमें भरमीत किया गया कि आपता इलाज स समगर आईडी और आयूसमान कार्ड में हो जाएगा, अभी रात होने की पस्चाद यह बोल रहे है कि हमें पैसे की लगेंगे, हमें 95,000 रुपे का बिल बता रहे हैं और हमारे आयूसमान कार्ड नहीं चलता, और आयूसमान कार्ड का बोड लगा के यहां खड़े हुए, सर पाइसे वालों का इलाज हो दॉक्त ने बोला सुबह साम को सुबह से साम तक हमें भरमित किया गया कि आयूसमान कार्ड में हमें पन्दरह पंदरह दीन लगते हैं, हमां कभी पंदरह दीन एप्रूवल ले लेने के लिग श्ताब है पैसे की बात नकाल ली हम अपर हमें 13 करको सब्सक्राइब बएक ग्राइब बच्छाद कि लाता चल अग्वा रिखाए जाए जर को दोधिया नगा कि आपको चाचा पापा के चोटे बाइज्यंग प्रबंदन के दॉक्टर अभिनास सारे से दुर्भास पर चर्चा की गए तो उनके द्वारा बताएगे कि जो आरोप उनके अस्पताल पर लगाए गया है वह निराधार है उन्हें स्वाइम इस केस को लेकर मरीच के परिजनों से चर्चा की थी तो मरीच के परिजन उनकी अस्पताल में अश्मान काट से संबंदित गंबीर विमारी से उपचार होते हैं जिन्तों सबसे पहले बाइस्वाइम भी सौफ्ट्वियर के माध्यम से अपरोल लेते हैं और उन्हें परसनली मरीच के परिजनों से भी बात कि थी गिन्तों उन्हें अस्पताल प्रभंधन नंदी के हमयान चोख में मनाएं जिसमें सरव प्रतम मुख्यातीतियों ने महाफ़ुष्यों की प्रतिमाओं पर मल्लयार्प्ण किया वहें शेज़िदों की गुर्बानी को यादकरती हुए शेज़िदों को नहीं बिकिया गया इस दोरान स्कुली पच्चों ने संस्कृतिक कारिक्रमों की प्रस्तोती भी दी और इस कारिक्रम में श्री राम्भ मातशीता लश्मन की ज्ञागया आकर्शन का केंद्र रही लालवरा नगर मुक्यले से लगभग 10 किलोमेटर दूर ब्राम पंचयत बांदरी के अंदरगत आने वाले बुट्टा हुडकी में 26 जनवरी को समाजिक तत्वों के द्वारा आदिवासी समाज के पुजास्तल पर तोड़ पोड वधार्मिक सत्रंगी द्वज को फार कर फेकन का मामला प्रकाश में आया था जिसकी शिकायत भी आदिवासी समाज के द्वारा लाल बरत थाने में कर कारवाई करने की मांग की गए थी लेकिन एस मामले को लगभग 5 दिन विज जाने के बाद भी पुलिस प्रशासन के द्वारा किसी तरह की कोई भी कारवाई अब तक न करी लेगे परंतों संतुष जनस जवाब ने मिलने बहुत स्विकायत के 5 दिन बिज जाने के बाद भी असमाजिक ततों पर कारवाई नहीं होने से नाराज आदिवासी समाज के लोगों ने फुलिस प्रशासन पर कारवाई नहीं करने कार उप लगाते हुए आदिवासी सम वाले अस समाजिक तत्थों पर चल्थी कारवय करने की मांगी वो दो दिन के अंदर मांगे पूरी ने होने पर आंधुरन करने की विचेताओं ने शालसन प्रिशाचन को दी जो बोटे पाड़ी है कंजई के पास में वहाँ पे हमारे जो धायमिक इस्थल है पूजा गोंगु को इस्थल जो इसको हम बोलते हैं बड़े जलकी वहाँ पे हमारी धार्मक भावनाओं को 26 जनवरी का जो पावन दिन है उसी दिन हमारे वहाँ पे छंडा उखाड के फिका नगूरे अवाबगा अगिए और ये समाजीक ततफों ने जो काम किया है उसके लिए हमने ठाना प्रभारी को यहांपर तीन दिन पहले अविदन दिया था कि लिखकान के ठीक सामने कपड़े की दुकान वाले के लड़के ने अपनी दुकान के बगल में इस्थित कपड़े की दुकान वाले को लोहे के रोड से और हाद बुकों से मार्पिट कर गायल कर दिया 31 जनवर को धाई बज़े करीबिया घटना कपड़े के रेट पूछने को लेकर हुए मार्पिट में घायल वेक्ति गनिश पिता प्रकास कुवर और 30 वर्ष वार नमबर 12 बुड़ी बालाखाट इवासी को जिलास बताल में भर्ती किया गया है प्राप्त जानकर के नुसर गनिश पिता गनिश पिता प्रकास के पति बताल में बेटा इस दुकान में उसके पास जाकर पूछा कि चाचा आप मच्छरदारी कितने में बेशते हो तो संद्या खान के पति ने काटा है सरुपे में तब गनेश कोवर ने बोला कि सही रेट में बेच रहे हो चाचा गनेश कुवर ने यह कहने के बार देहीं संध्या खान का बेटा तालीप भान आ गया और गनेश कुवर को जातीगत गाली देने लगा गनेश कुवर ने उसे गाली देने से मना किया तो तालीब खान ने दुकान में रखी लोहे के राड से गनेश कुवर पर हमला कर उससे माना सुरू कर दिया लोहे के राड से गनेश कुवर के सर हाथ कोहनी दिया और अरिने शरीरों में काफी चोटे आई रोड के बार से गनेश कुवर का सर फट गया तालीब हान के दबारा मारपीट करते देख पंकज गौतम और राजा उर्फा नुरांग में इश्रामी पहुचे जिनोंने बीज बचा हुगिया इसके बाद तालीब हान ने गनेश कुवर को पुना कबड़े का रेट पूछने पर जान समान डाने की धम की देदी उसके बाद मारपीट में घायल गनेश कुवर की अपनी पतनी के साथ रिपोर्ट लिखवाने के लिए कोतवाली पहुचा कोथवाली पुलिस ने गनेश कोवर को जिलास पता लाकर उसका इलाज करवा कर भरती किया कोथवाली पुलिस ने गनेश कोवर के द्वार कीगे रिपोर्ट पर तालीब खान के विरुद 294, 323, 506 के अलावा धारा 3, 1, 2, 3, 2, 5 का अनुसुची जाती जन जाती अत्याजार निवारान अधिनियम के तहत अपरा दर्चकर विविचना सुरू की कोची मैने बाद अब लोगसबा चुनाव होने में हैं जिसको लेकर आब सभी राजने तीक पार्टियों ने अपने अपने सतर पर लोगसबा चुनाव के तयारी करना सुरू कर दिया है उसे प्रकार आदिवासी समाज के द्वारा भी लोगसबा चुनाओं के तयारी करते हुए 31 जनुरी को आदिवासी 52 बालगहाट में एक प्रेस वारता का आईजन किया गया जिसमें उन्होंने आदिवासी समाज से सिवनी बालगहाट छेत्र में कॉंग्रेस का लोगसबा प्र प्रत्याश्री पर गवर करें तो कॉंग्रेस किसी नए प्रत्याश्री पर दाव लगाने के अपेक्षा अपने पीटे हुए प्यादों को ही चुनाओ में दान में वतार सकती है इसका भी खामियाजा कांग्रेस को उठाना पड़ सकता है इससे पहले कांग्रेस के सामने अपने अपरंपरागत आदिवासी ओटो को बनाये रखने की भी बड़ी चुनूती है क्योंकि अब तक खामोश रहे आदिवासी समाज ने कॉंग्रेस से संसदी छेतर में इस बार आदिवासी प्रतिनी दित्व देनी की आवाज को बुलंद किया आधिवासी समाज ने कांगरेस की संसदी शेतर में होरी लगातार हार को देखते हुए इस बार जातिकत ओट बैंक में मजबूत आधिवासी समाज का प्रतिनी दिद्ध करने वाले को प्रत्याशी वर्जिन नाय जाने की मांग की यह मांग प्रेशवारता की माद्यम से आधिवासी समाज ने कांगरेस से की है विरांगना रणी दुरगाती भौन में आजित प्रेशवारता में आधिवासी विकास परिशत के दियलाद दक्ष दिने धोरवे ने कहा कि देश के आजादी के 16 वश बाद भी संसदी शेतर में आधिवासी को लोग सभा में प्रतिनी दुद करने का उसर कॉंगरेस ने कभी ने दिया दर्म के साथ भी सोगा से क्योंगरेस तो आप युदियासां कहना चाहते हैं तो कि हम कहा है यहाँ के मूल निवासी है संजे हमें हमको कहें मूल नवाषी धिर बनाति भासी घिर करएगिंगे हम को बाहर भासी घ्या evolving हम को इसलिए हमारा केदा हमारा रहा हमारा यहां है आज अद्ममेट कर अइन हो रहा हि 11 कि आज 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 एक गुदाएं में तिस जो भी पार्टी का उता है कि लालबरा के चेत्र में नुबावरा हो रहा है तो हां जाके दिखा जाए वोट भूरेने के उधाप आता है तो मेरा कहते है यह तो गौण गवारा आई इंगा इतने इस तो इस लिए हमारा कहना है क करें हमारे पुर्व अकाषट्स हां ज다면 पोड़ने समाष के अध्र Leakन, इन panihell उर्टवायजी और हमारे जक्नी बीमहिलाय माएज है तो इस अझाए विल्योग है इस अब मोगने ज quiere more हमारा इतना बालाखाट आदिवासी बहुली छेतर है और दो हजार ग्यारा की जंगाड़ना के अदुसार साड़े च्छैला कहाँ पर बोटर से और अभी शायद बढ़ गया हुए तो उस हिसाब से हमारे आदिवासी समाज को यहाँ पर कांग्रेस से टिकेट मिलनी चाहिए जब से यह देश बना है अजादी के बाद से खास्तोर से जब यह चुनाओ हो रहे हैं गरतंत ब्रणा संविधान लागू हुआ है तो कांग्रेस पार्टी से जुड़ा हुआ है अदिवासी समाज और आज पूरी तरीके से हमारा जो भी पोसेंटेज है उसमें 70-75% बोट कांग्रेस पार्टी करती है अदिवासी समाज करता है अब यह चुनाओ जो लोकसाबा का यहाँ पे आ रहा है तो काफी सालों से हमारी बालागाट और सिवनी यह सीट कांग्रेस से दूर है भारती जन्ता पार्टी के पास है तो यहाँ बात की चली समाज के लोगों जो कांग्रेस पार्टी से जुड़े हैं जो कांग्रेस पार्टी को मजबूती प्रदान करते हैं यह जैसे बताएगा ना तमाम यह पूरे हमारे प्रती निदी हैं तो जन्पत सदस है जिला पंचा है सद पूरे से पूरे ये रुती निदी हमारे पास बेठे हुए बाज इन लोगों ने मुझे खबर की कि भीया आज बाला घाट आपको आना है तमाज के लोग बेठेंगे कुछ चर्चाएं करेंगे अपनी लंबित मांगों को लेकर अनिश्चित कानिल हर्ताल कर रहे दिव्यांगों के द्वारा अब अनजल का त्याग कर दिया गया है जिसमें उनका कहना है कि जब तक शासन पर शासन के द्वारा उनकी लंबित मांगों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा तब तक मों अनजल आपको बता दे कि अपनी लंबित मांगों को लेकर अनुश्चित करनी हर्ताल पर बैठे दिव्यांगों के तवार अब अन जल का भी त्याग कर दिया गया है और उनका कहान है कि जब तक शासन प्रिशासन उनकी मांगों को पूरा नहीं कहा रहेगा वह इसी प्रकार अन जल क करते रहेंगे 31 जनवर को तीन दिव्यांगों के द्वार अनुश्चित करनी हर्ताल की जारी है इसमें दिव्यांग संकी जिलाद्यक्ष अमन नामदे की दवारा बताया गया कि विगत चार दिनों से नगरपाली का कि अमबेटकर गाड़न में अपनी लंबित मांगों को ल कि हम विकलांगे आपनी आप आप आए हमारी परसानी को सब्सक्राइब चार दीन हो गया जमको दरने में चौटा दीन हो आज आप कहां से किसी ने खाँ अनजव का भी त्याग किया गया है अब तीन लोगों ने अपने विकलांग भाईयों के लिए आज आने देल के आगे हैं यहां रिष्टिक काली ने जब तक प्रसासन हमारी बातों को माननी ने पर इसी मेने प्रदेश में बस चालकों के साथ दो बड़ी घटना देखने और सुनने को मिली जहां हीट एंड रंट कानून को लेकर बस चालकों के हरताल के दोरान शाजापूर कलेक्टर की सोर सान्याल के चालकों आउका दिखाने के मामले में तरकार ने उन्हें हटा दिया था वही 31 जनवरी को बालग हाट में बड़ालियन कमांडर अनिल शर्मा ने रंग साइड से आते हुए गाड़ी में लगी टककर पर बस चालक की सारुजनिक तोर से पिटाई कर दी हाला कि उन्हें अन्देशा नहीं था कि पुलिस के रॉब में पिटाई के बाद वहां चालक ऐसा कुछ कर पाएंगे कि उन्हें हाथ जोड़ कर मुझे माप कर दो शब्दों के साथ माफी भी मांगने पड़ेगी बस चालक की बुधवार की प्राथा बस चालक में चिंदवारा में तैनात आठवी बटालियन के कमपनी कमांडेंड अन्लिल सर्माकित वारस सारुजनिक पिटाई के बाद बस चालकों का गुसा भड़क के उठा और उन्होंने बसों के पईये को जाम कर दिया यसे पूरे बस से अपनी अपनी जगवर खड़ी हो गई घटना के बाद बस से स्टेंड में एकत्रित हुए बस चालक परिशालक और एजेंटों ने वहां चालक और परिशालक संग के अध्यक्ष ए सहारे के नेत्रत में रेली निकालकर पुलिस कर्मी पर कारेवाई की मां चोड़ा रहता है वहां से गाड़ी तो मैंने गाड़ी वहां बैक करने के लिए लगाया मेरी असके न लिकालना था दो तीन गाड़ी और सो को पूर विल गाडी आई उसको भी मैंने जाने किया साइड में बच्चे लोग खड़े वे तिसको जाने वाले तो महोदाई जी ने क्या किये लैप साइड से गाडी को डाल गये फिर मैंने जितना देखा उतना देख पाया उसके बाद क्यूखिंग में बराबर देखा और आप साहर में थड़े हूं कि मेरी घंसी गाली का पुप्ता उनको लाक बिया जा तो मीदस्य प्छेल को मालूम नहीं driver प्रेंए तरहर जैसों अफन कि सामने से गाली यारी पिर मेने गांड को बाए कौ और जाल वे तो यह महोदाई जी मेरे पास का दो मेरे थोक दिया में ने पूछा उन्से पूचा सर कैसे प्रीट को इसके पर पर रहं चालें आप पीछ नहीं के सामने इनके साथ में बद्तमीजी नहीं किया न उत्पढ़ां अप तब लोगो तो तो जैसे इन्होंने आया इसके बात बोलते हैं एक वह बोले तुने गाड़ी तो करें तो है निए आप कैसे आया मेरी गाल्व में नीचर्ण आपकी गाड़ी आई आपने लेप साइट तो नोग्साइड में डाल दी जहार तक में रहा अब बताई इसमें में कुछ गलती है कि अच्छा वह पुण है अपने आपको टी आई बोले थे क्या वर्दी में थे नहीं थे वर्दी में थे कहां पदस्ने अच्छा नालेज नहीं है उन्होंने अपने मूझ से बोला कि मैं टी आई हो गार तो गारी वे पुलिस लिखा था अब पुलिस लिखा हुआ था काच पे नैंप्लेट लगी हुई थी अभी आप क्या चाहते हैं अभी बस होई मैं मापूर मंगवाना चाहता हूँ और फाई आर करूँ अच्छा लोगों सामने जो मेरी इंसल्ट हुई है वो मेरे को अच्छा नहीं लगा था अच्छा नही पर इस घटना को लेकर सवाल भी खड़े किया और उन्होंने मामले में पीडित पक्ष को नया दिलाने के ये थाना प्रभारी से चर्चा भी की घटना के लगवाक धाई से तीन घंटे बाद सारजन इक तोर से पुलिस कर्मी अनिल शर्मा के बस चालकों से माफी मांगने के बाद प्रदेशन कर रहे हैं वहां चालकों ने हरक्ताल भी खत्म कर दी इसके बाद बसों की थमेर अपतार को गती मिली और यात्रियों और पुलिस ने रहात की सास ली और मामला जैसे तरश्य शान्त हो गया मले ही पहले चालक के दवारा ये फायार की करने की बात कई जा पुलिस कर्मों के दवारा मापी मांगने पर उन्होंने उक्तमामले को भी खत्म कर सभी बस चालक अपने काम पर वापस लोट गये अपने पोजिसां का फायदा ना उक्तर है और किसी को क्या सम्मान दे क्या गलतिया हर किसी से होती है आप से होती है मेरे से होती है हमेसाथ जान दे क्योंकि छोटे का निम्न का बर्का जो आजमें तो बहुत महिनत से करता है आप पुलिस से क्या है आप सब्सक्राइब करता हूं मैंने आपको जबी पहले भी बोला कि मेरी गल्ती है मैं आपने गल्ती एक्सप्प किया पर आप मेरा सुनना भी कसर दो आप एक्षाई है होती कि हमार साथ ने आए हो अब आप पुलिस अभी कारी रोड़ा में है आप पुलिस हो तो हमारी पुलिस लेकी आई हमको ऐसी आना फड़ा पैदल वहां से लालबरा नगर मुख्याले से लगभाख 10 किलीमेटर दूर ग्राम पंचायद बांदरी के अंतरगत आने वाले ग्रामा बोट्टा के ग्रामिन जन 31 जनवरी को तैसिल कारेले पहुँचकर प्रभारी तैसिलदार को ग्यापन सौपकर बोट्टा हुडकी के शास की जमीन पर किये गए अतिकर्मन बढ़ धाबे को हटाने की मांग की मैं बोट्टा के ग्रामिनों पर सास की जमीन पर अतिकर्मन करने का जो आरोप आदीवासी समाज के द्वारा लगाया जा रहा है उसे निराधार बताया है आपको बता दे कि ग्राम पंचायत बांदरी के अंतरगत आने वाले बोट्टा के हुडकी हाईवे मार पर पंचायत की सास की जमीन है जिस पर दिली पूइके के द्वारा अवे दुरूप से अतिकर्मन कर धाबा का संचालन के जा रहा है जिससे अटाने की मांग ग्रामिनो आने की ताकि सास की जमीन सुरक्षित बच सके मैं बोट्टा के ग्रामिनों का कहना की दिली पूइके के द्वारा गद दिवस बोट्टा के ग्रामिनों पर अतिकर्मन करने का आरूप लगाते हुए थाने में जूटी शिकायत की गई जिससे ग्रामिन जनों में आख रोश जबकि दिली पूइके के दवारा बोटा पंचायत की सास की जमीन पर अबेद रूप से कब जाकर अबेद तरीकी से ढवा का संचालन कर शराब का विक्रे किया जा रहा है जिसके समी फिस्तित हायर सेकेंड इसकोलों शातर शातरों को परिशानी होती है और शराबी वक्ति से उनके मन में डर भी बना रहता है साथी अशान्ती का माहल पर निर्मीत होती है 31 जनवर को तैसिल का ले पहुंच कर इस तैसिलदार को गयापन सोब कर साथ के जमीन पर दिलीप उइके के दवार जो अतिकरमन कर बनायागा धाबे को बेदहकल कर अतिकरमन मुक्त की जाने की मांग किये अब खाली करना चीए तो आपने उनको कभी बोले समझा है नहीं खाली कर दो करके समझा है लेकिन उमाने लों मांने लिए तो सीव घृफ एक जाते नहीं दो कि जाते बोले तो यूडर के जाए हो मैरी जुटे ही आफैर का यह कितनों लों के ना पैफर के उन्ने मैं जो नहीं होना थाह वह क्या होना चीए हमारे आवाज की भूमी पर एक व्यक्ति दिलिप उई के ने अवे दुरुक्त देड़ इकड़ भूने को कभजा करके रखा है और देड़ इकड़ भूमी पर उन्होंने कुट्टा पालन बहुत प्लस जिस जगह पर उन्हें कभजा के वहां पर ढवा में आने वाद दुरु हाई स्कूल ही पढ़ती है आने जाने वाले बच्चे वहां पर पर आपके लोग रहते दारुपी कर रहते हैं और वहां भूमी से हम उसको हटाना है किसी जो है किसे तो आपने समझाश ने दी गई इसके पहले उनको समझाश दी गई हम लोग सब लोग गराम पंचयात के हम कार्पियो की टोकर से मोटर साइकल में सबार एक व्यक्ति गुलाब गुलाप सियां मेरा भी रहेंगी चिंदी टोला और उसकी बेटी कुमारी रश्वी पर मेरा भी भी घायल हो गई प्राफ्त जान करके नुसार गुलाप सियां मरावी अपने परिवार के साथ खेती की सानी करते बैटी रेश्मी बालाखाट मेरे कर पढ़ाई करती वर्तमान में चुट्टी होने पर अपने घर चिंदी टोला आ गई थी 30 जनवरी को 12 बजे करीब गुलाप सिय मरावी अपने बेटी को बालाखाट जारने के लिए अपने गाउं चिंदी टोला से मोटर साइकल से मोहगाओ बस से स्टेंट चोडने के लिए आ रहा था तबी ग्राफ रहेंगी और पंडे टोला के बीच मोहगाओ की और से 30 रपता पुत्री को जिला अस्पताल बालाखाट डेफर किया गया था किन्तु जिला अस्पताल बालाखाट से दोनों को फ्राइविट अस्पताल में भरती किया गया है